नमस्कार आप देखरे निवस फॉर्णेशन और मैं हूँ सांथोन आपके साथ बिहार में हो रहे 24 सीटों पर बिहार विधान परिशद के आज चुनावी नतीजे का दिन है एक एक करके सबी जिलों से चुनावी नतीजे निकल कर सामने आ रहे हैं और बिहार एंटी पूरी मजबूती से इन 24 सीटों पर अपना दंखम दिखाती हुई नजर आ रही है आजजेडी कहीं पीछे चूट चुकी है और अब अगर बात करें विहार के कटेहार की तो यहां से भाजपा प्रत्याशी अशोक अगरवाल ने जीत हासल की है आपको बता दे कि अशोक अकरवाल कटेहार की सीटिंग M.L.C है 2015 में उन्होंने निर्दलिय तोर पर M.L.C का चुनाव लड़ा था जिसके बाद अभी चुनाव से पहले वो भाजपा में शामिल हो गए इस बार के चुनाव में भाजपा ने उन्हें टिकेट दिया जिसके बाद वो भाजपा के प्रत्याशी बने और उन्होंने कॉंग्रिस के सुनी लियादव और आजेटी के कुंदन कुमार को भारी मतों से हराया है यानि की जो अशोक अग्रवाल कटेहार के सीटिंग MLC है उनकी जीत अभी भी वहाँ पर बरकरार है पहले वो निर्दलिय तरीके से उन्होंने चुनाव जीता था और अब भाजपा में शामिल होके उन्होंने चुनाव जीता है कटेहार में भाजपा का वर्चस्व कायम होता हुए नजर आ रहा है और ऐसे अगर बाकी सीटों की बात करें तो हट जगा बिहार एंडिय अपना पूरा जोशोर दिखाती हुई नजर आ रही है बिहार एंडिय की बढ़त काफी जादा हो चुकी है हलाकी पहले ऐसा लग रहा था कि RGD बढ़त हासिल कर सकती है तिजस्वी आदव इस बात की लगातार ताल ठोक रहे थे कि RGD बिहार में हो रहे हैं जो अभी सीटों पर बिहार विदान परिशर चुनाव में भारी मतों से जीत हासिल करेगी RGD की प्रचंड जीत होगी लेकिन ऐसा होता हुआ बिलकुल भी नजर नहीं आ रहा है हर तरफ से बिहार NDA का जो नाम है वो आगे आता हुआ नजर आ रहा है बिहार NDA के जो प्रत्याशी है वो लगातार जीत हासिल कर रहे हैं अलाकि अभी कई जिलों से नतीजे आना बाकी है आधिकारिक घोशना होना बाकी है लेकिन हमने बात की है कटिहार की तो कटिहार की सीटिंग MLC जो पहले निर्दलिये तौर पर चुनाव लड़े थे